नमस्ते। हिंदी की क्लास में और स्कूल की तरफ से आपका फिर से स्वागत है। आज हम कुछ नया सीखने वाले हैं और उसका नाम है दो अक्षर के शब्द। आप सोचोगे शब्द क्या होता है? जब भी दो और उससे ज्यादा अक्षर साथ में मिलते हैं और जो बनता है उसे बोलते हैं शब्द। क्या बोलते हैं? शब्द। अगर दो अक्षर साथ में मिलते हैं उसे बोलते हैं दो अक्षर के शब्द। अगर तीन अक्षर साथ में मिल जाए वो हो जाते हैं तीन अक्षर के शब्द। वैसे ही अगर चार अक्षर साथ में मिल जाए वो हो जाता है चार अक्षर के शब्द। आज हम सीखेंगे दो अक्षर के शब्द। तो चलो सीखते हैं दो अक्षर के शब्द। बच्चों, ये कौन सा व्यंजन है? व्यंजन ख। और ये व्यंजन कौन सा है? व्यंजन त। व्यंजन ख और व्यंजन त, ये दोनों व्यंजन उसे बोलेंगे दो अक्षर। ये दो अक्षर है। अब हम ये दो अक्षरों को साथ में मिलाएंगे। जब ये दो अक्षर साथ में मिल जाते हैं तो एक शब्द बन जाता है। ये कौन सा शब्द है उसे जोड़ के बोलना है। ख त खत। बच्चों, आपको दोहराना है। ख त खत। अब ये कौन सा व्यंजन है? व्यंजन न। ये एक अक्षर है, व्यंजन न, और ये दूसरा अक्षर है। और ये वाला कौन सा व्यंजन है? व्यंजन ल। न ल, ये दो अलग अलग है तो वो दोनों अक्षर है। अगर वो दोनों साथ में आ जाते हैं तो वो एक बन जाते हैं और वो हो जाता है एक शब्द। ये शब्द में कितने अक्षर है, कितने व्यंजन है? दो, एक, दो। तो ये हो गया हमारा दो अक्षर का शब्द। न ल नल। नल मतलब टैप जो होता है जिसमें से पानी आता है, वो है नल। एक बार और पढ़ेंगे। न ल नल। ये कौन सा व्यंजन है? व्यंजन ब, जो कि बतख का ब होता है। ये एक अक्षर है और ये दूसरा अक्षर है, मतलब दूसरा व्यंजन है। ये कौन सा व्यंजन है? व्यंजन स। ये दोनों अलग है तो इसे शब्द नहीं बोलते हैं। ब स बस। अगर हम दोनों को मिला ले तो वो बन जाता है शब्द। अभी हम उसे पढ़ के देखेंगे। ब स बस। आपको ऐसे पढ़ने की प्रैक्टिस करनी है, आपको मेरे साथ में बोलना है। ब स बस। ये शब्द हो गया। हम उसके ऊपर एक ही लाइन बनाएंगे बस, क्योंकि ये एक शब्द है। इसमें हम अलग अलग लाइन नहीं बनाएंगे, उसको ज्वाइन करके एक ही लाइन बनानी है। ब स बस।
अब बताइए ये कौन सा व्यंजन है? व्यंजन घ। और ये वाला कौन सा व्यंजन है? व्यंजन र। जब ये दोनों अलग है तो वो दोनों अक्षर है, पर जब वो साथ में मिल जाते हैं तो वो हो जाता है शब्द। ये कौन सा शब्द बना? घ, र, घर। घर मतलब हाउस। ये कौन सा व्यंजन है? व्यंजन र। अगर मैं उसके साथ में व्यंजन थ को रख दूं तो वो हो जाता है शब्द। र, थ, रथ। पर बच्चों, आपको एक चीज ध्यान रखनी है, इसके ऊपर ये सीधा लाइन नहीं आएगा, क्योंकि मैंने आपको बताया है हिंदी में जो भी व्यंजन है उसको जो सर्कल होता है उसके ऊपर से ये स्लीपिंग लाइन नहीं जाती है। तो अगर ये स्लीपिंग लाइन पूरी लाइन सीधी नहीं है, उसका मतलब ये नहीं है कि ये शब्द नहीं है। जब भी ऐसे सर्कल वाले व्यंजन होते हैं तभी वो पूरी लाइन हम नहीं बना सकते, उसको ऐसे इधर तक फिर उसके बाद में यहाँ वैसे ही बनाना पड़ेगा। परंतु जब भी उसको साथ में लिखते हैं तो वो शब्द बन जाता है। और ये कौन सा शब्द है? चलो पढ़े। र, थ, रथ। दोहराना ना भूले। र, थ, रथ। अब इसे पहचानो, ये कौन सा व्यंजन है? सही बताया, व्यंजन छ। और इसके बाजू में अगर मैं ये दूसरा व्यंजन रख दूं तो क्या हो जाएगा? वो शब्द बनेगा। इसमें कितने अक्षर हैं? दो, एक, दो। तो ये हो गया दो अक्षर का शब्द। और ये कौन सा शब्द है? चलो पढ़ते हैं। छ, त, छत। छ, त, छत। अब हम ये व्यंजन देखेंगे। कौन सा व्यंजन है ये? फ। अगर उसके बाजू में मैं और एक अक्षर रख दूं जो कि है व्यंजन न, तो वो क्या हो जाएगा? शब्द। दो अक्षर का शब्द बनेगा। तो अब हम उसे पढ़ेंगे। फ, न, फन। आपको दोहराना है। फ, न, फन। अब हम एक दूसरा शब्द पढ़ेंगे। ये शब्द में कितने व्यंजन हैं? सही बताया, दो। वो कौन से हैं? ट और ब। उसे साथ में मिलके क्या बनेगा? करेक्ट, शब्द बनेगा। दो अक्षर का शब्द। उसे रीड कैसे करेंगे? उसे पढ़ेंगे कैसे? पढ़ के बताओ। पढ़ लिया? सही बताया। ट, ब, टब। ट, ब, टब। चलो और एक शब्द पढ़ते हैं। व, न, वन। ये कौन सा शब्द है? व, न, वन।
और एक शब्द पढ़ेंगे। म, त, मत। म, त, मत। हमने जो दो अक्षर के शब्द पढ़े, उसकी राइटिंग प्रैक्टिस हम हिंदी की माई स्किल बुक में करेंगे। On page number 119 we will practice writing our two letter words. और first thing we will write today's date that is in the left side corner 3.11.12. उसके बाद में बच्चों आपको इसे पढ़ना है। ख प्लस प्लस मतलब ज्वाइन करना है। ख प्लस त, दोनों साथ में मिलके क्या हो जाता है? खत। देखो जब भी वो शब्द बनता है तो उसके ऊपर एक ही लाइन बनती है। आप जब भी लिखते हो तो इसे गौर से देखना है और ध्यान से लिखना है। आप पहले ख लिखोगे, फिर आप त लिखोगे और पूरी लाइन बनाओगे खत। उसके बाद में न, ल, नल। आपको उसे पढ़ना है। न, ल, नल। फिर यहाँ जो लाइन दी है उसके ऊपर आपको सेम चीज कॉपी करनी है और कॉपी करने के बाद में उसे आपको पढ़ना है और ध्यान देना है कि जब भी आप शब्द लिखते हो तो ये लाइन पूरी एक ही होती है, क्योंकि ये शब्द है, ये एक बन जाते हैं। जब ये दो अक्षर साथ में मिलते हैं तो वो एक शब्द बनते हैं, तो उसके ऊपर हम ऐसे दो लाइन नहीं बनाएंगे, हम एक ही लाइन बनाएंगे। वैसे आपको ये पूरे पेज पे अच्छे से दो अक्षर के शब्द पढ़ने हैं और उसके बाद में उसे यहाँ लिखने की प्रैक्टिस करनी है। मुझे आशा है बच्चों आपको दो अक्षर के शब्द बनते कैसे हैं, उसे पढ़ते कैसे हैं और उसे लिखते कैसे हैं वो अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।